हेले स्टूडेंट कैसे आप सब एक बार पना स्यू कोचिंग क्लासेश पर स्वगाए था उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे मस्त होंगे बहतर होंगे आपकी पढ़ाई बहतर चलेगो बच्चो आज एक बहतर रूप से आप पोश्टर बनाना सीखेंगे क्योंकि बोड एक्जाम में हमेशा पूछा जाता है और यह जो पोश्टर बनाया जाता बच्चो यह आपको प्रिश्ण से ही तियार करना है कहीं अलग से कुछ भी नहीं करना है यह जो आपका प्रिश्ण दिख रहा है इसी प्रिश्ण से आप पोश्टर बना सकते हैं सबसे ये confusion रहता कि सर हम कैसे जानेगे कि poster बनाना है कि notice लिखना है तो भाई वहाँ पे लिखा रहेगा design and attractive poster on behalf of दिलही police मतलब दिलही police के सापेच आपको एक poster त्यार करना है ठीक है कि भाई दिल्ली police के लिए हम ये मतलब दिल्ली police के तरफ से एक poster त्यार किया जा रहा है कि आप इन से सहायता ले सकते हैं कैसे आगे देखिए to educate educate मतलब थोड़ा सा कही न कही प्रसिछित करना and burn the people against मतलब लोगों को aware करना है किसके बारे में unclaimed articles मतलब जो भी आपको कोई बस्तुएं दिख जाए जो की किसी काम के न हो या कि मा लीजे उसके बारे में आप नहीं जान पा रहे हैं ठीक है like dolls जैसे मा लीजे dolls नहीं गुडिया कहीं पे पड़ाओ to tiffin है waxes है मतलब कही सारे wax जैसे पड़े रहते हैं कहीं भी public place पे suitcase, bags, transistor, mobile, link in public place, train, buses अब देखिए यहां पर यह बोला गया है कि मा लीजे आपको क्या करना है बच्चो सबसे पहली बात तो educate मतलब प्रसिचित करना है लोगों को जागरू करना है ठीक है सचेत करना बारनक मतलब होता है सचेत करना people agonist unclimate articles मतलब ऐसे कुछ बस्तु है जो कि आपको public place पे दिख जाए ट्रेंस पे दिख जाए बसी स्टेंड पे दिख जाए बस पे दिख जाए ऐसा जगह जहां public place हो और हम उन बस्तु को नहीं समझ पारे है किसका बस्तु यह चीज़े आपको यह दिख जाए लाइक्स डॉल्स गुडिया जैसे आपके पास टीफिंस है बाक्स है सूट केस यह चीज़े दिख जाए लाबारिस जिसे बोला जाता है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए आपको help लेना पड़ेगा दिलही police के लिए मतलब यहाँ पर आपको बताना है कि यदि यह चीज़ें आपको दिख जाए यदि यह चीज़ें आपको दिख जाए तो आपको inform करना है जैसे यदि मैं कहे दूँ कि हर जगह कमा लिजे police का number कुछ भी होता जैसे MP में dial क्या होता है तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि यदि आपको यह चीज़ें दिख जाए तो तुरंट इमीडियाटली जिससे बोला जाता है contact करना है नियर police station पास में तो इसके बारे में लिखना है सबसे पहले क्या करना बच्चो यहाँ पर कुछ ऐसा एक छोटा सा सब्द लिखना है जिससे लोगों को कहीं न कहीं जागरुकता आ जाए जैसे यदि आप लोग alert हो मतलब अंदर से जागरुक हो तो you can alert आप टाल सकते हैं you can alert का मतलब होता है आप टाल सकते हैं कोई भी कितना भी कठनाई आ हो यह बंबलाश्ट जैसे मालीजे आपके नजदीक में कोई घटना दुरघटना घटी थोड़े वाला हो उसे आप टाल सकते हैं if you are alert मतलब आप यदि सचेट हो तो you can alert आप उसे हटा सकते हो किसके वारे में भाई यह सबजी बसती हैं इससे क्या हो सकती है आप पहले सोचो बंबलाश्ट हम बनाने ही जा रहे हैं बंबलाश्ट थोड़ा सा पहले आपको लिखना है कैसे लिखना बच्चो मैं दो colors का use करता हूँ एक तो मेरा रहता है blue और एक black तो सबसे पहले लिखना है बच्चो जैसे मैंने कहा एक छोटा सब्द लिखना है अब देखिए लिखने का तरीका यह होता है जब भी आप बनाएंगे तो इधर माली जे लाइन बच्चो इतना से आप इधर जोन दो और इधर अपना इधर छोन दो इतना इसी के बीचो बीच लिखना है जितना आपको लिखना हो यह आपको लिखने का तरीका है कि इतना सोच लो पहले से टिक लगा लो इतना से हमको लिखना इसी के बीचो बीच लिखना है फिर हमको क्या करना है एक box बना देना है तो देखें बच्चों कैसे लिखना है If you are alert You can avoid bomb blast मतलब यदि आप सचेत हो जाते हैं तो आप बचा सकते हैं bomb blast से मतलब भाई जैसे इन चीजों को आप लोग देख पा रहे हैं जो काम का नहीं है लावारिस पड़ा है तो उसके प्रति आप लोगों को जाग रुख करना बच्चों तो देखें मैंने पहले थोड़ा सा blue से लिख दिया फिर black से लिख दिया इसको और चैबं blast को और थोड़ा आप मोटा बना दे जितना attractive बनाएंगे नंबर उतने अच्छे से आपको मिलेगा अब किन चीजों के बारे में थोड़ा सा आपको जाग रुखता देनी है जैसे आपको मिल जाए कहीं पे unclaimed बस्तुएं जैसे यहाँ पे dolls हो गया, tiffins हो गया, boxes हो गया, suit case, wax, transistor इसको आपको नीचे लिख देना है तो आगे लिखना बच्चों भेंड यू, notice यदि आप कुछ notice कर पा रहे हूं यदि मालीजे कहीं आप जा रहे हैं और notice कर लें क्या, any unclaimed लावारीश चीज़ें जैसे dolls, गुडिया, tiffin box, transistor, briefcase है ना, या जैसे इसको हम संशिप्त मावला बोले हैं, छोटा मोटा कोई बस्तू suitcase, bags, etc. आगी लिखना बच्चों तो आप लिख सकते हैं extra में, etc. और भी कोई बस्तू दिख जाए आपको mobile हो गएरा दिख जाए तो मैं mobile भी लिख देता हूं, ठीक है mobile लिख दिख जाए बच्चो, mobile है ना और आप लोग लिख सकते हैं electronic बस्तू है यहां लिख चारजर दिख गया आपको और हमारे काम का चीज़े नहीं है, etc. मतलब और भी कुछ ठीक है, तो आपको कोई लावारिस चीज़े दिख जाए इन में से तो आपको क्या करना बच्चो, क्या करना है information देना है, किसको, दलही पुलिस को अच्छा, यह कहां पर दिख जाए, अभी तो आपको यह बताया है कि आप इन चीज़ों को notice कर ले, कहां notice कर ले, in a public place इनको आप notice करो, कहां यह दिख notice करो बच्चो, तो आपको नीचे लिखना है in a public place, p-u-b-l-i-c, है न, public place, p-l-a-c, public place या मालीजे, trains में, trains में आपको दिख जाए, या मालीजे, आपका वसिस्टेंड या बस में बच्चो, या बस में दिख जाए, या इट्स रिट्रा, मतलब और कहीं पर दिख जाए तो यह चीज़े दिख जाए, तो आपको क्या करना है, immediately, तुरंत, contact करना है nearest police station, जो भी आपके पास, पास में, नजदिक में, police station हो, वहाँ पे आपको contact करना, अभी ये सारे चीज़े कहां से, सारा का सारा हम प्रिशन से उठा रहे हैं, देखे, बोला है ना, laying in public place, trains, buses, है ना, हमने यहाँ से लिखा है भाई साब, कि public place में दिख इन चीज़ों को नहीं भी आप देख लें, तो आपको क्या करना है, near about police station, जो भी आपके पास हो, वहाँ पे आपको dial करना handed, ठीक है, help मिल जाएगा आपको delay police से, तो ये चीज़े आपको लिखनी है, immediately contact nearest police station, या dial 100 number, हमारी MP में 100 number चलता है, इसलिए dial 100 number, ये हमने तयार कर लिया, अब इसमें बच्चो मुख रूप से आपको, जैसे अभी आपका ये पूरा complete नहीं कहलाएगा, जब तक इसको आप एक box के अंदर बंद नहीं करेंगे, तो चलिए, इसको मैं एक box के अंदर बंद करता हूँ, और फिर आपको थोड़ा सा systematic या पर दिखाता हूँ, कैसे दिखता है, ठी दर भी आपको एक box के अंदर इसको बंद करना है, ठीक है, जितना अच्छे से इसको आप सजाओगे, उतने अच्छे से आपको number मिलने के chance रहते हैं, अब देखे बच्चो मैंने double lining कर दिया है, ताकि आपको देखने में भी अच्छा लगेगा, अब देखे पूरा complete हो चु सकते हैं, ताकि बंब लाष्ट को रूखा जा सके, अब आपके पास कितना अच्छा कला है, यहाँ पर आपको यही बंब बनाना है, तो बंब भी बना सकते हैं, जैसे यहाँ पर एक छोटा सा बंब बना सकते हैं, कैसे होता है, जैसे ही होता है न, गुलाकार, और बंब फो लो थोड़ा सा आपको अट्रेक्टिव बनाना है जितना अच्छे से बना सकते हैं बना सकते हैं अब यह जब फूटे गाना चिंगारी छोड़ेगा इस प्रकार से ठीक है यह चीज़े तो अब इससे अच्छा क्या बनाओगे आप लोग और दी बनाना है और कुछ बना सकते हो गूगल से निकाल लो मैं कैसे हम इसका इस्ट्रक्चर बनाएं तो उमीद करता हूं बच्चो यह आपको समझ में आ गया होगा और सभी को त्यार करना है हर एक बच्चे को त्यार करना है और ऐसे कोई भी एदी पोस्टर आता है तो आप लोग अपने से कुछ और एड़ कर सकते हैं जरूर नहीं कि जितना कोश्चन में दिया रहा था ओके बच्चो फिलाल आज के लिए इतना ही जय हिंद बंदमात्रम